Haley Shell's family directly blames that website for linking their daughter up with this man who they say then lured her to run away from home.
I was consistently being forced to do things that a child should not have to do.
Hello दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आनंद और उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। इंटरनेट एक ऐसी चीज़ जिसका इस्तेमाल अगर किसी चीज़ को सीखने में किया जाए, अपना ज्ञान बढ़ाने में किया जाए, तो ये किसी के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। पर वहीं कुछ लोग इसका इस्तेमाल अपनी ऐसी भयानक इच्छाओं को पूरा करने के लिए करते हैं जिसके बारे में एक नॉर्मल इंसान सोच भी नहीं सकता। आज की इस कहानी में मैं आपको Omegle पर घटी एक डार्क स्टोरी के बारे में बताऊंगा जिसकी वजह से Omegle को बंद किया गया। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की अपनी इस कहानी को शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है सन 2014 से। अमेरिका में रहने वाली एक लड़की जिसका कि नाम A.M था, वो और उसकी कुछ दोस्त एक दिन Omegle पर कुछ रैंडम लोगों से वीडियो चैट कर रहे होते हैं। इस वक्त A.M की जो उम्र थी वो सिर्फ 11 साल थी और ये पहली बार था जब A.M ने Omegle के बारे में सुना था। अब जिन लोगों को Omegle के बारे में नहीं पता तो उन्हें मैं बता दूं कि ये एक free online video chat platform था जिसके ज़रिए आप दुनिया के किसी भी रैंडम इंसान के साथ टेक्स्ट चैट या वीडियो चैट कर सकते थे। इसके लिए लोगों को सिंपली गूगल पर जाकर www.omegle.com search करना पड़ता था, जिसके बाद एक पेज ओपन होता था और फिर टेक्स्ट चैट और वीडियो चैट के ऑप्शन पर क्लिक करके लोग किसी भी स्ट्रेंजर से बातें कर सकते थे। Omegle की सबसे खास बात जो इसे दूसरे प्लेटफॉर्म से अलग बनाती थी वो ये थी कि इसे यूज़ करने के लिए किसी को किसी भी साइनअप या रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं थी। लोग बस इन सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके किसी से भी बात कर सकते थे। तो A.M जब अपनी दोस्तों के साथ पहली बार Omegle पर लोगों से बातें करती है तो उसे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि इससे अब वो और भी ज़्यादा नए दोस्त बना सकती थी और उनसे बातें कर सकती थी। धीरे धीरे अब A.M के लिए Omegle पर जाना आम हो जाता है। जहां वो पहले अपनी दोस्तों के साथ इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करती थी, वहीं अब A.M अकेले कई घंटों तक Omegle पर अनजान लोगों से बातें करने लगती है। ऐसे ही एक दिन जब A.M अपना Omegle खोलती है तो उसकी मुलाकात एक कैनेडियन आदमी से होती है जिसका नाम होता है रयान स्कॉट फोर्डीस।
Omegle पर मिलने के बाद एएम और रयान काफ़ी देर तक एक दूसरे से बातें करते हैं और जैसे जैसे इन दोनों के बीच की कन्वर्सेशन आगे बढ़ती है धीरे धीरे एएम रयान से इम्प्रेस होने लगती है। जब कुछ देर बात करने के बाद रयान को ये लगता है कि एएम अब उसके साथ कंफर्टेबल हो गई है, तो वो एएम से उसकी कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स माँगता है ताकि वो इस वीडियो चैट के एंड होने के बाद भी एएम से बात कर सके। एएम जो कि अब रयान पर ट्रस्ट करने लगी थी, उसे अपना एक अच्छा दोस्त मानने लगी थी, तो वो बिना किसी झिझक के रयान को अपना किक यूज़र नेम दे देती है। किक एक तरह का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह। बस किक और व्हाट्सएप में फ़र्क इतना है कि व्हाट्सएप को यूज़ करने के लिए आपको एक मोबाइल नंबर की ज़रूरत होती है, लेकिन किक में आप सिर्फ एक यूज़र नेम भी यूज़ कर सकते हैं। तो रयान एएम से उसकी कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स माँगता है जो कि एएम उसे दे देती है। अब कुछ दिन बीतते हैं और एक दूसरे से ऑनलाइन बातें करते करते इन दोनों की दोस्ती और गहरी हो जाती है। रयान शुरू से ही एएम से बहुत अच्छे से पेश आ रहा था। वो रोज़ एएम से पूछता कि आज तुमने स्कूल में क्या किया, तुमने खाने में क्या खाया, कोई तुम्हें परेशान तो नहीं करता। इस तरह की चीज़ें करके वो एएम को ये विश्वास दिला देता है कि उसे एएम की चिंता है। रयान का एएम से यूँ पेश आना, उसकी चिंता करना, ये सब एएम को बहुत अच्छा लगता है और अब एएम धीरे धीरे रयान की तरफ आकर्षित होने लगती है। एक तरह से एएम अब रयान के प्यार में पड़ने लगी थी। ऐसे ही बातें करते करते रयान एक दिन एएम से उसकी कुछ फ़ोटोज़ माँगता है। शुरू में रयान एएम से उसकी सिंपल फ़ोटो माँगता है, जैसे उसकी स्माइल करते हुए फ़ोटो, उसकी उसके खिलौनों के साथ फ़ोटो, उसकी फेवरेट ड्रेस के साथ फ़ोटो। अब क्योंकि रयान एएम का एक अच्छा दोस्त बन चुका था, दोनों के बीच काफ़ी समय से बात हो रही थी, तो एएम बिना किसी झिझक के रयान को अपनी फ़ोटोज़ भेज देती है। इसके बाद कुछ दिन बीतते हैं और रयान एक बार फिर से एएम से उसकी फ़ोटोज़ माँगता है, पर इस बार वो एएम की नॉर्मल फ़ोटोज़ नहीं माँगता, बल्कि इस बार वो एएम को उसकी बिना कपड़ों की फ़ोटोज़ भेजने को कहता है। एएम शुरू में तो उसे ऐसी कोई भी फ़ोटो भेजने से इनकार कर देती है, पर रयान उसे ऐसा करने के लिए कन्विंस कर लेता है, ये बोलकर कि इससे उसका और रयान का रिलेशन और स्ट्रांग हो जाएगा। एएम जो कि रयान पर अब पूरी तरह से ट्रस्ट करने लगी थी, उस पर विश्वास करने लगी थी, तो वो रयान की इन बातों में आकर उसे अपनी कुछ न्यूड और सेमी न्यूड फ़ोटोज़ भेज देती है और यहाँ से अब चीज़ें बदलने वाली थी। एएम की ज़िंदगी अब हेल बनने वाली थी। रयान जो एएम से इतने अच्छे से बात करता था, उसकी इतनी केयर करता था, वो उन फ़ोटोज़ के मिलने के बाद अब पूरी तरह से बदल चुका था।
उन फ़ोटोज़ के मिलने के बाद रायन एएम से उसकी और फ़ोटोज़ की डिमांड करता है और जब एएम ऐसा करने से मना करती है तो रायन उसे धमकी देता है कि अगर तुमने मुझे अपनी फ़ोटोज़ नहीं भेजी तो उसके पास जो फ़ोटोज़ हैं वो उसे लीक कर देगा। वो एएम को धमकी देता है कि अगर तुमने मेरा कहना नहीं माना तो वो उन फ़ोटोज़ को लीक कर देगा, जिसके बाद एएम के पेरेंट्स उसे घर से निकाल देंगे और उसे पुलिस के हवाले कर देंगे। रायन एएम से अब डेली उसकी न्यूड्स माँगता है, वो भी उसके क्लियर फेस के साथ। जिन भी फ़ोटोज़ में एएम का चेहरा साफ नज़र नहीं आता था या धुंधला दिखाई देता था तो वो उन फ़ोटोज़ को उससे दोबारा क्लिक करवाता और फिर उन फ़ोटोज़ को भेजने को कहता। इन फ़ोटोज़ को भेजने का सिलसिला करीब एक साल तक चलता है और फिर धीरे धीरे इन फ़ोटोज़ का भेजना भी आम हो जाता है। समय के साथ एएम के लिए अब ये चीज़ें और भी ज़्यादा भयानक और डरावनी होने लगी थी। रायन का मन अब एएम की उन फ़ोटोज़ से भर चुका था। रायन जो पहले सिर्फ एएम से उसकी फ़ोटोज़ मांगा करता था, वो अब एएम को साफ तौर पर ऑर्डर देता है कि अब से तुम मुझे अपनी फ़ोटोज़ के साथ अपनी बिना कपड़ों की वीडियोज़ भी बनाकर भेजो, वो भी उसके बताए हुए हेयर स्टाइल और मेकअप के साथ। रायन अब एएम को स्ट्रिक्टली ऐसे इंस्ट्रक्शंस देने लगता है कि तुम इस वीडियो में इस तरह का हेयर स्टाइल करोगी, इस तरह का मेकअप करोगी और इस तरह से एक्ट करोगी। रायन अब एएम को पूरी तरह से कंट्रोल कर रहा था। वो एएम से इतना दूर होने के बावजूद भी एक कंप्यूटर के पीछे बैठकर एएम का शोषण कर रहा था। रायन एएम को फोर्स करता है कि तुम अपनी मास्टरबेट और यूरिनेट करते हुए वीडियो बनाओ और फिर उन वीडियोस को उसे भेजो। कई बार तो वो एएम को कुछ ऑब्जेक्ट्स अपने प्राइवेट पार्ट में इंसर्ट करने तक के लिए मजबूर कर देता था। एक 12 साल की लड़की जिसने Omegle सिर्फ कुछ नए दोस्त बनाने के लिए खोला था, उसी Omegle की वजह से उस लड़की की ज़िंदगी अब नर्क से भी बदतर बन चुकी थी। रायन एएम के साथ जो कुछ भी कर रहा था उसके बारे में एएम के दोस्तों या उसके माँ-बाप को कोई भनक तक नहीं थी। एएम जो पहले एक ए ग्रेड स्टूडेंट हुआ करती थी, एक हंसमुख लड़की हुआ करती थी, वो अब रायन के इस टॉर्चर से पूरी तरह टूट चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। एएम इन चीज़ों से इतना डिस्टर्ब हो जाती है कि उसे अब पैनिक अटैक्स आने लगते हैं। उसे ये लगने लगता है कि ये चीज़ें अब कभी ख़त्म ही नहीं होंगी। रायन के इस टॉर्चर से परेशान होकर एएम कई बार खुद को ख़त्म करने की भी कोशिश करती है, पर वो इतनी हिम्मत नहीं जुटा पाती कि वो कोई ऐसा कदम उठा सके। रायन एएम को ना सिर्फ उसकी नेकेड फ़ोटोज़ और वीडियोज़ के लिए फोर्स कर रहा था, बल्कि वो एएम को अपने साथ दूसरे वीडियो चैट ग्रुप्स में ऐड करता था और वहाँ पर वो एएम के सामने अपने दोस्तों को उसकी नेकेड फ़ोटोज़ बेचता था, ये बोलकर कि मेरे पास इस लड़की की फ़ोटोज़ हैं और अगर किसी को चाहिए तो वो उसे बताए। रायन कई बार एएम को अपने दोस्तों के सामने लाइव परफॉर्म करवाता था, इस धमकी के साथ कि अगर उसने उसे मना किया या उसके दोस्तों के सामने कुछ भी बोला तो वो उसे किडनैप कर लेगा और उसके माँ-बाप को भी मार देगा।
A.M को ये चीज़ें झेलते हुए अब तीन साल से भी ज़्यादा हो गए थे और इसके ख़त्म होने का कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। 12 जनवरी 2018 कैनेडियन पुलिस एक आदमी को गिरफ्तार करती है इंटरनेट पर पोर्नोग्राफिक कंटेंट फैलाने के लिए, और ये आदमी और कोई नहीं बल्कि खुद रायन स्कॉट फोर्डीज था। जब पुलिस रायन के घर पर रेड मारती है और उसका कंप्यूटर चेक करती है तो उन्हें रायन के कंप्यूटर के अंदर से 3000 से भी ज़्यादा छोटे छोटे बच्चों की फ़ोटोज़ और वीडियोज़ मिलती हैं, जिसमें से 220 से भी ज़्यादा फ़ोटोज़ और वीडियोज़ सिर्फ और सिर्फ A.M की थी। रायन को गिरफ्तार करने के बाद जब पुलिस उससे पूछती है कि वो इन फ़ोटोज़ और वीडियोज़ का क्या करता था, तो रायन उन्हें बताता है कि वह 18 साल से कम उम्र के बच्चों की नेकेड फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को डार्क वेब पर बेचता था। रायन पुलिस को बताता है कि उसके पास इन फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को बेचने के लिए डार्क वेब पर 15 से भी ज़्यादा अलग अलग वेबसाइट्स थी, जिन पर लोग छोटे छोटे बच्चों की ऐसी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को खरीदते थे। रायन को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस उससे उन बच्चों की डिटेल्स लेती है जिन्हें रायन ने Omegle पर फंसाया था, और इसके बाद A.M के पेरेंट्स को फ़ोन लगाया जाता है और तब कहीं जाकर A.M के माँ बाप को पता चलता है कि उनकी बेटी के साथ पिछले तीन सालों से क्या-क्या हो रहा था। A.M वो अकेली लड़की नहीं थी जिसे रायन ने अपने जाल में फंसा रखा था, बल्कि उसने A.M के जैसे ही कई और लड़कियों को भी Omegle के ज़रिए अपना गुलाम बनाकर रखा था। पुलिस की और इन्वेस्टिगेशन में पता चलता है कि रायन ने ये चीज़ें ना सिर्फ A.M के साथ की, बल्कि उसने इस चीज़ के लिए उसे ट्रेन भी करना शुरू कर दिया था कि वो Omegle पर अपने ही जैसी और लड़कियों को ढूंढे और उनकी सारी जानकारी ला करके वो रायन को दे, ताकि रायन उन लड़कियों के साथ भी वही सब कर सके जो उसने A.M के साथ किया। रायन को जनवरी 2018 में कनाडा की पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिसके बाद उसे इस तरह की पोर्नोग्राफी फैलाने के लिए साढ़े आठ साल की सज़ा सुनाई गई। रायन के गिरफ्तार होने के तीन साल बाद A.M ने सन 2021 में Omegle पर एक लॉसूट फाइल किया, जिसमें उसने अपनी ये पूरी कहानी बताई और बताया कि कैसे रायन के जैसे हज़ारों लोग Omegle पर छोटे छोटे बच्चों को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। Omegle को शुरू से ये पता था कि उनके इस प्लेटफॉर्म पर रायन के जैसे हज़ारों लोग हैं, जो कि बच्चों का उनकी मासूमियत का फ़ायदा उठा रहे हैं, पर Omegle ने इस चीज़ को रोकने के लिए कोई भी बड़ा कदम नहीं उठाया। इसके अलावा इस प्लेटफॉर्म पर पॉर्न साइट्स को भी एडवर्टाइज़ किया जाता था, जबकि इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल सात से तेरह साल के बच्चे भी करते थे। बीबीसी ने 18 फरवरी 2021 को एक आर्टिकल रिलीज़ किया था, जिसमें उन्होंने 10 घंटों के लिए Omegle को मॉनिटर किया। इन 10 घंटों में उस बीबीसी एम्प्लॉय को Omegle पर 12 से भी ज़्यादा लोग स्क्रीन के सामने मास्टरबेट करते हुए मिले, आठ लोग बिना कपड़ों के यानी नंगे और छः से भी ज़्यादा पॉर्न वेबसाइट्स के एड्स दिखाए गए।
अकेले 2022 में Omegle पर 6 लाख से भी ज़्यादा चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशंस के केसेस दर्ज किए गए थे और ये वो नंबर्स थे जो लोगों के सामने आए। कोर्ट में A.M का केस लगभग दो सालों तक चला, जिसके बाद Omegle के फाउंडर लीव के ब्रूक्स ने अपनी गलती मानी और फिर 9 नवंबर 2023 को Omegle को पूरी तरह से बंद कर दिया गया। Omegle आज के ज़माने में कोई इकलौता प्लेटफॉर्म नहीं है जिस पे बच्चों और लड़कियों को एक्सप्लॉइट किया जाता है, बल्कि आज भी Omegle जैसे हज़ारों ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिन पर आज भी रयान के जैसे हज़ारों लोग नेक्स्ट A.M की तलाश में हैं। इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और अपनी फीमेल फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस तरह के वीडियो चैट प्लेटफॉर्म्स की सच्चाई पता चल सके। तो ये थी कहानी एक 11 साल की लड़की A.M की। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अगली वीडियो में हम फिर से मिल सकें। और तब तक के लिए tata bye bye and good luck.